हेलो बच्चों, देखो आज हम बहुत अच्छा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे, जैसे हमने पहले किया था, हमने इलेक्ट्रिक सर्किट को समझा था। अब हम देखेंगे कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करती। मीन्स हम कंडक्टर्स और insulators अब पढ़ेंगे। तो देखो मैं कर करके दिखाऊँगी, फिर आप कैटेगराइज करना कि ये कौन सी कंडक्टर है और कौन सा इंसुलेटर है। वन बाई वन मैं एक्टिविटी करती हूँ। सबसे पहले ये देखो, हमारी ये आयरन की नेल है। देखो इसको हमने स्विच को ऑन किया और देखा कि हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है या नहीं। देखो आपकी निगाह बल्ब की तरफ होनी चाहिए, बल्ब ग्लो कर गया ना, it means ये जो आयरन की नेल्स होती हैं, ये मैंने ऑल पिंस लिए हैं, ये क्या होती है, कंडक्टर होती है इलेक्ट्रिसिटी की। देखो बल्ब ग्लो कर रहा है कितने अच्छे से। अब हम देखते हैं हमारे पास एक कंपास है, हम देखते हैं कि इससे बल्ब ग्लो करेगा या नहीं। तो इसको मैंने लिया और इसको टच करके मैंने देखा कि बल्ब ग्लो कर रहा है या नहीं। Okay, look at the bulb, is it glowing? Yes. Means ये भी मेटेलिक सरफेस है। अगर मैं प्लास्टिक की तरफ रख दूँगी इसकी, आप देखो अब बल्ब ग्लो कर रहा है, it's not glowing. It means metallic surface is a conductor of electricity, but non metallic surface plastic is a insulator. तभी तो वायर के ऊपर प्लास्टिक चढ़ाते हैं जैसे कि करंट ना लगे। ये देखो ऐसे इसके ऊपर प्लास्टिक चढ़ी हुई है ना बेटा। तो हर एक चीज का अपना यूज है। अब देखो एक मैंने स्केल लिया, सबके पास घर में होता है, अच्छे से करना मजे मजे में। अब देखिए ये देखो मैंने दोनों इसकी साइड को टच किया बेटा। Now look at the bulb. आपकी नजर कहाँ होनी चाहिए? बल्ब पर, कि मैम कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रही। No, bulb is glowing. It means ये देखो स्केल मेटल का है ना, आयरन का बना हुआ, तो इससे भी करंट फ्लो हुई और बल्ब ग्लो करता है। अब देखो ये मैंने क्या लिया है, सीजर्स। यस, इसको थोड़ा पास रख लेते हैं और अब हम क्या करेंगे, इसको देखेंगे टच करके कि इससे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है या नहीं। अब आप देखिए, देखा, getting my point, bulb is glowing, it means it is a conductor of electricity. अब देखो इसकी इस साइड जहाँ से हम पकड़ते वहाँ पर मैंने टच किया, बल्ब ने ग्लो नहीं किया। क्यों? Now you have the answer, है ना? क्यों? क्योंकि प्लास्टिक इंसुलेटर होती है। और भी चीजों से करें बेटा, ये देखो खेलते हैं ना आप, स्केच पेन्स होते हैं, बच्चे खेल रहे होते हैं, इनके कैप से कुछ आप ड्राइंग बनाते हैं। ये देखो इससे भी बल्ब ने ग्लो नहीं किया, it means ये तो प्लास्टिक है, ये क्या है, इंसुलेटर, इससे भी नहीं ग्लो किया। और देखते हैं, ये देखो वुड की बनी हुई, ये आइसक्रीम की स्टिक है, इसको भी टच करके देख लें, क्या पता ग्लो कर जाए। अरे ये तो नहीं ग्लो कर रहा, it means wood is also an insulator. Okay, अब इसका बताइए, ये क्या है? पहचाना इसको? हम्म पेंसिल छील छील के कूड़ा फैलाते हो क्लास में, जब मना करती है मैडम। शॉर्पनर है। ये देखो, शॉर्पनर। नहीं ग्लो कर रहा ना, इसके इससे देखिए मेटल वाले से टच करके। इसमें इसका कनेक्शन ठीक नहीं हुआ, यहाँ पर प्लास्टिक वाले से ग्लो नहीं कर रहा और मेटलिक से ग्लो करता है। ओके बच्चों, ये देखो, ये भी कितनी हेल्प करती है आपकी स्टडीज़ में। जब भी गलती हो जाती है, आप मिटाते रहते हो ना इससे, क्या है ये? रबर, यस। अरे, रबर से भी ग्लो नहीं हुआ। इसका मतलब रबर क्या है? इंसुलेटर। तो अब तक हमने देखा कि हमारा जो मेटेलिक सरफेस होती है, और भी आप कॉइन से भी कर सकते हैं। देखो, मेटेलिक सरफेस जो होती हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं, इसीलिए उनके वायर्स बनते हैं। तो बहुत सारी चीज़ से हम समझ गए कि कौन सी चीज़ें इंसुलेटर हैं और कौन सी कंडक्टर हैं। ओके बच्चों, अच्छे से आप एक्सपेरिमेंट करना। और देखो बच्चों, मुझे एक चीज़ और मिली, पेंसिल का लेड मिला। इसको भी ट्राई करके देखते हैं। हम कहते हैं ना कि पेंसिल का लेड पता है किससे बना होता है? ग्रेफाइट से। और ग्रेफाइट क्या है? नॉन मेटल है। ये देखो, इसकी पावर इतनी कि हम सेल से चला रहे हैं ना बेटा, और ये ग्रेफाइट से। देखो बल्ब ग्लो कर रहा है। अब जैसे मैंने हटाया, बल्ब की तरफ़ निगाह रखना क्योंकि इसकी पावर थोड़ी वैसी है, क्योंकि हम सेल से चला रहे हैं ना बेटा, कंडक्टिविटी देखने के लिए। अब देखिए, यस, पेंसिल के लेड से आप देखिए, बल्ब की तरफ़ निगाह रखना। देखो बल्ब ग्लो कर रहा है है ना, चमका, थोड़ा सा चमका ना। It means graphite एक ऐसा नॉन मेटल है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। बाकी सारे नॉन मेटल्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते, है ना बेटा। बैड कंडक्टर होते हैं, खाली मेटल्स ही गुड कंडक्टर होते हैं। तो ये हमने अच्छे से सीखा इससे। आप ऐसा करके देखिए और एंजॉय करना, और फिर मेरे पास भी वीडियो भेजना। ओके, thank you बच्चों।